हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे तरी वाले आलू की सब्जी। इसको आप रोटी, चपाती, फुल्का, राइस के साथ रिलिश कर सकते हैं। ये बनाना बहुत ही सिंपल है और इसके साथ मैंने कुछ टिप्स भी दिए हैं जिससे आपकी सब्ज़ी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल गर्म हो जाए तो एक छोटा चम्मच ज़ीरा, चुटकी भर आपने हींग ऐड करनी है, कुछ करी पत्ता, थोड़ा सा हरी मिर्च स्लिट करके या चॉप करके और थोड़ा सा हरा धनिया। इसके बाद एक प्याज ऐड कर लिया है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई कर लें जब तक प्याज थोड़ा सा लाइट गोल्डन नहीं हो जाता है। फिर एक चम्मच अदरक लहसुन ऐड करके मिक्स कर लें। फ्लेम लो करें क्योंकि हम सूखे मसाले ऐड करने वाले हैं। एक चम्मच लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच garam masala, पाव चम्मच हल्दी का पाउडर, 1 टेबलस्पून मैंने ऐड किया था सूखा धनिया और एक छोटा चम्मच नमक। धीमी आंच पे 1 मिनट के लिए भून ले। इसके बाद हम इसमें 2 पका हुआ टमाटर बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर लेंगे। अच्छी तरह से मिला लें इसको, धीमा कर ले फ्लेम और कवर करके टमाटर को कुक कर ले जब तक वो बिल्कुल मैश नहीं हो जाता है। दूसरी तरफ मैंने आलू को पहले ही उबाल के रख दिया था। ये 6 से 7 आलू है, टोटल पाव किलो होगा ये, या 300 ग्राम के आसपास, उससे ज़्यादा नहीं। ये बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए मैंने इसको फोक के साथ पहले प्रिक किया है और फिर धीरे धीरे मैंने पील कर लिया है। सारे आलू पील हो जाएं तो बस रफली आपने ऐसे चॉप कर लेना है, या आप रफली मैश भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 2 से 3 मिनट ऊपर हो गया था, टमाटर बिल्कुल नरम हो गया, इसको दबाते हुए मैश कर ले। मसाला तैयार हो गया था अच्छे से, तो अब हम इसमें उबले हुए आलू ऐड कर लेंगे जो हमने रफली चॉप किया था। इसको आपने मिक्स कर लेना है अच्छे से। मसाला पूरा लिपट जाए आलू को, फिर थोड़ा सा हरा धनिया मैंने ऐड किया है। मुझे पर्सनली धनिए का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद है, आप चाहें तो यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा भून लें उसको और धीमी आंच पे कवर करके 2 मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे। 2 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ऑयल निकल आया है इसमें से। तो एक बार मैंने इसको मिक्स कर लिया है और इसको 2 से 3 मिनट के लिए और कुक कर लेते हैं जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता है और आलू अच्छे से मसाले के साथ भून नहीं जाता है। इस प्रोसेस में अगर थोड़ा वो मैश हो भी जाता है तो इससे हमारी ग्रेवी को थिकनिंग बहुत अच्छी मिलेगी। तो बस ये देखिए ये तैयार हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। आप ठंडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा गर्म पानी ऐड किया था। पानी उबाला हुआ ऐड ना करें, सिर्फ गर्म कर लें थोड़ा सा, तो इससे इसमें उबाला जल्दी आ जाएगा। बस कवर करके हाई फ्लेम पे 3 से 4 मिनट हम इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे। इससे ये रस्सा बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा आलू के साथ। ये देखिए अब हमने यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल धीमा कर लेना है और धीमी आंच पे 10 मिनट के लिए कुक कर ले। इससे ग्रेवी थोड़ी थिक भी हो जाएगी और मसाला बहुत अच्छे से मिक्स होगा आलू के साथ। उसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया था। ऑफ करके 5 मिनट के बाद मैंने अभी खोला है। आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ गया है। इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना तो ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए, आप चाहें तो इसको थोड़ा सा और थिक कर सकते हैं फुल्का चपाती के साथ खाने के लिए, बट पूरी के साथ भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को और हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा थिक हो गया है। तो I am sure ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ज़रूर ट्राई करिए। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.